पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
तेजस्वी यादव पटना रहें या विदेश में, उनकी मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है। एक बार फिर से तेजस्वी यादव की मुश्किलें बढ़ गई हैं और इस बार मुश्किल उनके परिवार के करीबी रहे सुनील सिंह के कारण बढ़ी है। आपको बता दें कि सुनील सिंह लालू परिवार के बहुत करीबी कहे जाते हैं और राबड़ी देवी उन्हें राखी बांधती हैं। लालू यादव और सुनील सिंह के रिश्ते किस तरह के हैं आप अच्छी तरह से जानते हैं। आरजेडी के पूर्व MLC हैं सुनील सिंह और बिस्कोमान के अध्यक्ष भी रहे हैं। कई ऐसी संस्थाएं हैं, सहकारी संस्थाएं जिनसे वो जुड़े रहे हैं और उनका रिश्ता नीतीश कुमार के साथ बहुत अच्छा नहीं रहा है। उन्नीस साल पुराने मामले में उनके घर पर जिस तरह का इश्तेहार चिपका है उसने कहीं ना कहीं राष्ट्रीय जनता दल और लालू परिवार की मुश्किलें बढ़ा दी है। आपको बता दें कि इस पूरे मामले में सुनील सिंह के बारे में यदि आप जानना चाहते हैं तो सुनील सिंह 2020 से आरजेडी के MLC चुने गए थे और उसके अलावा वो राज आरजेडी के कोषाध्यक्ष भी रहे हैं, लंबे समय तक कोष संभाला है। अब कुछ दिन पहले ही आपने देखा कि उनकी सदस्यता समाप्त हुई, जिस तरह की बातें चली और जिस तरह से एक कमेटी गठित की गई थी, उस कमेटी ने ये फैसला दिया था कि आरजेडी के जो MLC हैं सुनील सिंह, उनकी सदस्यता समाप्त होनी चाहिए। सुनील सिंह दो हज़ार तीन से ही बिस्कोमान के अध्यक्ष चुने जाते रहे हैं और पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के मुँह बोले भाई के रूप में भी उन्हें लोग जानते हैं। ये ऐसे नेताओं में से ये शुमार होते हैं जो लालू परिवार के काफ़ी करीबी हैं और परिवार के किचन तक उनकी पहुंच है। ये सारी बातें लेकर के सहकारिता से जुड़े हुए सुनील सिंह लगातार राष्ट्रीय जनता दल के एक मुखर नेता के रूप में जाने जाते हैं, लेकिन पिछले कुछ दिनों से वो नज़र नहीं आ रहे हैं। जब से उनकी सदस्यता समाप्त हुई है तब से यदा कदा ही वो फ्रेम में नजर आते हैं और इसके पीछे भी कई तरह की राजनीतिक चर्चाएं चलती हैं। आपको बता दें कि इस पूरे मामले को लेकर के राष्ट्रीय जनता दल के कार्यालय का कायाकल्प कराने में भी सुनील सिंह का एक बड़ा योगदान रहा है। राजद कार्यालय के लिए उन्होंने ही पत्थर का लालटेन मंगवाया था, जिसका उद्घाटन लालू प्रसाद ने किया था। विधान परिषद की सदस्यता जाने के बाद वो अब फ्रेम से थोड़ा बाहर रह रहे हैं। सदस्यता जाने के बाद बोले थे सुनील सिंह कि किसी भी तरह की कोई बात नहीं, उनकी मिमिक्री जो किए थे वो नीतीश कुमार का, उसी को लेकर के उनकी सदस्यता गई थी। राजद MLC और राबड़ी देवी के मुंह बोले भाई सुनील सिंह को विधान परिषद से बर्खास्त कर दिया गया है और अब वो नज़र कम आ रहे हैं राजनीतिक हलके में। लेकिन अचानक से एक मामला सामने आया और आरजेडी के पूर्व MLC सुनील सिंह ने अपने साथ साथ उन्नीस साल पुराने मामले में तेजस्वी यादव और राष्ट्रीय जनता दल की भी मुश्किलें बढ़ा दी है। मामला फतुहा से जुड़ा हुआ है और पटना पुलिस ने वारंट की कॉपी सुनील सिंह के पटना स्थित फ्लैट पर चिपका दिया है। अब पुलिस किसी भी समय उन्हें गिरफ्तार कर सकती है। कोर्ट में हाजिर नहीं हुए हुए थे सुनील सिंह और ये काम पहले भी आपने देखा होगा कि जब आ, उनके सदस्यता पर ले, को लेकर के, उनके मिमिक्री को लेकर के भी जब संसदीय समिति ने जो जांच समिति थी वो उनके उन्हें बुला रही थी तो वहाँ भी वो नहीं पहुँच रहे थे। 2005 में सुनील सिंह पर लेन देन के हेराफेरी का आरोप लगाया गया है। इसके बाद फतुहा थाने में उन पर केस दर्ज कराया गया था। उसको लेकर के कोर्ट ने सुनील सिंह को हाजिर होने को कहा था, लेकिन वो कोर्ट में उपस्थित नहीं हुए थे। इसके बाद कोर्ट ने उनके खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी कर दिया है और उसका इश्तेहार उनके घर पर चिपका दिया है। अब देखना दिलचस्प होगा कि इस मामले में आगे क्या कुछ होता है। निश्चित रूप से सुनील सिंह के घर पर चिपकाए गए इश्तेहार के बाद राष्ट्रीय जनता दल की भी कहीं ना कहीं किरकिरी होगी, ये बात तय मान के चलिए। देखना होगा कि सुनील सिंह कब तक इस मामले को आ, के में सामने आते हैं और अपना अपनी बात रखते हैं। कुर्की जब्ती भी होगी और 2005 के इस मामले में उनकी गिरफ्तारी भी संभव है।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।